तो ufc 299 का इवेंट अभी थोड़ी देर पहले खत्म हुआ है और टू बी ऑनेस्ट ये 2024 का सबसे तगड़ा यूएफसी इवेंट बोला जा सकता है क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी लेजेंडरी फाइट्स हुई, काफ़ी लेजेंडरी फाइटर्स ने अपना कमबैक करा, नॉकआउट्स निकाला, जो डिसीजन विक्ट्रीज थी वो भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग फाइट्स निकल के आई। ufc 299 का रिजल्ट्स बताऊंगा, किसने किसको कॉल आउट करा, सब कुछ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा यूएफसी कॉम्बैट स्पोर्ट्स का ऐसा ही कॉन्टेंट हिंदी में एंजॉय करने के लिए। सबसे पहले हम सब बात करते हैं भाई अपने प्रेडिक्शन का। जो मैंने प्रेडिक्शन करी थी पांच फाइट्स, उसमें से मेरी तीन प्रेडिक्शन सही हुई, दो गलत हो गई। जो गलत प्रेडिक्शन हुई वो हुई केविन हॉलैंड वर्सेस एमवीपी की फाइट की। To be honest MVP versus Kevin Holland की फाइट प्रेडिक्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था क्योंकि एमवीपी को हमने कभी भी यूएफसी के कैलिबर के अंदर नहीं देखा, यूएफसी के अंदर वो कैसा परफॉर्म करेंगे वो नहीं देखा। और यहाँ पर हमने देखा कि काइंड ऑफ अच्छा फेयर करा उन्होंने केविन हॉलैंड के अगेंस्ट और उनका जो स्टाइल था वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव दिखा केविन हॉलैंड का जो बेसिक फाइटिंग स्टाइल है उसके अगेंस्ट। और ब्लेड से जो एंट्री एमवीपी करते हैं उससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स दी वहाँ पर केविन हॉलैंड को और एक डिसीजन विक्ट्री यहाँ पर जीत गए। यहाँ पर ये चीज़ डिसीजन विक्ट्री तो मिल गई, बट मुझे ऐसा लगता है कि जो एमवीपी का फाइट स्टाइल है वो आगे जाके और जो तगड़े फाइटर्स है वेल्टर वेट डिवीजन का उसके अगेंस्ट क्या फेयर कर पाएगा, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा रिस्की स्टाइल पे हैंड्स डाउन फाइट करते हैं। के अंदर कोई ऐसा स्लीक स्ट्राइकर होगा जिसकी बॉक्सिंग या जिसकी किकिंग गेम अच्छी होगी वो वहाँ पर उनको कट ऑफ कर सकता है। तो मैं अभी एमवीपी के थोड़े और मैचेस देखना चाहूँगा यूएफसी के अंदर, तब उनको पूरी अच्छी तरीके से हम यहाँ पर जज कर पाएंगे। बाकी एमवीपी ने ये डेफिनेटली यहाँ पर प्रूव कर दिया कि उनका लेवल यूएफसी का है, उनका जो फाइटिंग स्टाइल है वो यूएफसी के अंदर भी अच्छा फेयर कर सकता है। अब आगे जाके देखने वाली बात होगी कि टॉप कंटेंडर्स के अगेंस्ट उनका कैसा परफॉर्मेंस निकल के आता है यूएफसी के अंदर। फिर भाई जो हमारी दूसरी प्रेडिक्शन गलत हुई वो हुई Jack Della Maddalena versus Gilbert Burns की। मैंने आप सबको बोला था कि गिलबर्ट बर्न्स इस फाइट को जीतने वाले होंगे, लेकिन यहाँ पर जो जैसे जैसे मैंने आपको एनालिसिस बताई थी सेम फाइट वैसी ही गई। मैंने आपको बताया था कि गिलबर्ट बर्न्स यहाँ पर काफ़ी अच्छा कंट्रोल कर सकता है और जो थर्ड राउंड में उसका नॉकआउट निकल गया है उससे पहले गिलबर्ट बर्न्स दोनों राउंड्स जीत चुका था दो जजेस के स्कोर कार्ड पे। तो अगर ये नॉकआउट नहीं निकल के आता, एक फ्रीक नॉकआउट ही इसको कह सकते हैं, अचानक से नी पड़ गया वहाँ पे टेक डाउन लेते वक्त, अगर ये नी नहीं पड़ता तो definitely on the score cards Gilbert Burns यहाँ पे जीत सकता था। और जैक डेला मैडलेना की स्ट्राइकिंग डेफिनेटली बहुत अच्छी है, जैसा मैंने आपसे वो बताया था। गिलबर्ट बर्न्स भी हेजिटेट कर रहा था स्टैंड अप बैटर करने में, जबकि हमने देखा है कि गिलबर्ट बर्न्स कभी भी ब्रॉलिंग करने से पीछे नहीं हटता, वो यहाँ पर पूरा ग्राउंड गेम में ही फोकस करके आया था, बट यहाँ पर वो एक फ्रीक नहीं पड़ गया और उसका यहाँ पर नॉकआउट निकल के आ गया। और जैक डेला मैडलेना ने यहाँ पर शावकात राखमोनोव को चैलेंज करा है और पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि जैक डेला मैडलेना की अगर फाइट होगी शावकात राखमोनोव से तो उनके जो वो विन स्ट्रीक है वो टूट जाएगी और शावकात इस फाइट को जीत जाएंगे, क्योंकि जो ग्राउंड गेम है शावकात का और जो स्ट्राइकिंग है शावकात की वो बहुत ज़्यादा वेल राउंडेड है और उसमें यहाँ पर जैक डेला मैडलेना को प्रॉब्लम हो सकती है। बाकी आप सब अपना ओपिनियन नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। तो यहाँ पर पीटर यान की विक्ट्री होगी सॉन्ग एडोंग के साथ, जैसा मैंने आप सबको बताया था। पीटर यान काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस फाइटर था और एक्सपीरियंस नहीं यहाँ पर पीटर यान को विक्ट्री दिलाई, डेफिनेटली डिसीजन विक्ट्री में एक्सपीरियंस काम आया। और पीटर यान की जो लूजिंग स्ट्रीक थी वो इसलिए भी नहीं थी कि वो बहुत खराब परफॉर्म कर रहा था, वो इसलिए थी कि उसने बहुत कंटिन्यूसली फाइट्स ले रखी थी। और हारने वाले भी देखिए जो वो आज के टाइम पे जो चैंपियन है शॉन ओमैली, मेराब डॉलिशविली, उनसे हारा था पीटर यान, ना कि किसी भी अपकमिंग कंटेंडर से ऐसे हार गया था।
तो डेफिनेटली पीटर यान की जो लूजिंग स्ट्रीक थी वो देखने में बहुत ज़्यादा बड़ी लग रही थी, थ्री फाइट की लूजिंग स्ट्रीक, बट वो काफ़ी ज़्यादा टॉप कंटेंडर्स के अगेंस्ट आई थी और क्लियरली दिखाया कि सॉन्ग याडोंग के अगेंस्ट उसका एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा मैटर करता है और आगे जाके वो अभी भी टाइटल कंटेंशन में फाइट कर सकता है पीटर यान। अब भाई बात करते हैं यहाँ पे Dustin Poirier versus Benoit Saint Denis की। मैंने इस पूरे फाइट वीक के अंदर Dustin Poirier को सपोर्ट करा था और मुझे बहुत सारे लोगों ने बोला था कि बेनॉइट सेंट डेनिस यहाँ पर जीतने वाला है, वो यहाँ पर एक राइजिंग कंटेंडर है, Dustin Poirier की एज हो गई है, बहुत सारी चीज़ें बोली गई। बट मुझे यहाँ पर इस चीज़ का विश्वास था कि अगर यहाँ पर ब्रॉलिंग हुई, अगर यहाँ पर एडवर्सिटीज फेस करी बेनॉइट सेंट डेनिस ने, तो वो ब्रॉलिंग करेगा और ब्रॉलिंग के अंदर जो काउंटर राइट हुक है यहाँ पर Dustin Poirier का, वो डेफिनेटली लैंड करेगा। और फाइट के अंदर एक्जैक्टली ऐसा हुआ, जब फर्स्ट राउंड के अंदर पूरा प्रेशर करा बेनॉइट सेंट डेनिस ने और Dustin Poirier फिर भी फिनिश नहीं हुआ। उसके बाद वो थोड़ा थक गया था, गैस आउट हो गया था। जैसे ही यहाँ पर एडवर्सिटी निकल के आई, यहाँ पर बेनॉइट सेंट डेनिस ने ब्रॉलिंग स्टार्ट करी और आप ब्रॉलिंग नहीं कर सकते हो Dustin Poirier के साथ लाइट वेट डिवीजन में, क्योंकि उसका काउंटर राइट हुक बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है और वो पड़ा और सीधा स्लीप कर दिया यहाँ पर बेनॉइट सेंट डेनिस को, जो कि एक बहुत बड़ी विक्ट्री है कंसिडरिंग कि कितने सारे ऑड्स थे यहाँ पर Dustin Poirier के अगेंस्ट टैग्ड, उनकी एज भी थी, पिछले फाइट में नॉकआउट भी निकल गया था। तो डेफिनेटली एक लेजेंडरी फाइट थी और एक लेजेंडरी कमबैक इसको बोल सकते हैं। यहाँ पर बात करी जा रही है कि जून के अंदर Dustin Poirier की फाइट Islam makhachev से भी हो सकती है। उन्होंने भी अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये सारी चीज़ें बोली। तो पर्सनली अगर ये Islam Makhachev versus Dustin Poirier का मैच अब दो तीन महीने पहले आप मुझसे पूछते तो मैं इसमें इंटरेस्टेड नहीं होता, बट आज जो Dustin Poirier देखने को हमको मिला है वो एक बहुत ही ज़्यादा रिफाइंड Dustin Poirier दिख रहा था। उसकी फिजिक भी ज़्यादा बेटर दिख रही थी, काफ़ी ज़्यादा श्रेडेड था और उसका जो टेक डाउन डिफेंस था वो भी ऑन पॉइंट था। बस वो गिलोटीन अटेम्प्ट्स ना करे और अपने गेम प्लान को फॉलो करे जो उसके कोचेस बताते हैं, तो डेफिनेटली वो एक रेसलर के अगेंस्ट भी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। बाकी Islam Makhachev versus Dustin Poirier का भी मैचअप काफ़ी इंटरेस्टिंग हो सकता है और Islam makhachev ने भी यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेट करा था ट्विटर के ऊपर Dustin Poirier को। भाई अब बात करते हैं यहाँ पर मेन इवेंट की Sean O'Malley versus Chito Vera की। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा वन साइडेड डोमिनेशन फाइट थी शॉन ओमैली की और हम सबको पता है कि शॉन ओमैली के लिए एक काइंड ऑफ रिडेम्पशन फाइट भी थी कि जो एक लॉस उसके कैरियर में वो चीटो वेरा की तरफ से ही आया था और इस फाइट के अंदर उसको नॉकआउट नहीं मिला, बट उससे भी बेटर उसने एक डोमिनेटिंग परफॉर्मेंस दिखाई, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ जीतना ज़रूरी नहीं था शॉन ओमैली के अगेंस्ट, उसको यहाँ पर प्रूव करना था कि जो उसकी लास्ट फाइट थी, जो उसका लास्ट लॉस था चीटो वेरा के अगेंस्ट, वो एक फ्लूक लॉस था और यहाँ पर क्लियरली उसने इस चीज़ को प्रूव करा। डेफिनेटली उस टाइम से दोनों फाइटर्स काफ़ी ज़्यादा इवॉल्व हो गए, बट चीटो वेरा का आज लेवल बिल्कुल भी नहीं लग रहा था शॉन ओमैली के अगेंस्ट। डेफिनेटली एक चीज़ प्रूव करी कि वो डैमेज बहुत अब्जॉर्ब कर सकता है, चिन बहुत तगड़ी है, बट स्टिल शॉन ओमैली की स्ट्राइकिंग और शॉन ओमैली का जो अभी कैरियर चल रहा है वो अभी पूरा प्राइम में चल रहा है। और फाइट के बाद यहाँ पर शॉन ओमैली ने कॉल आउट करा है इलिया Topuria को, तो अब देखने वाली बात होगी कि डेना वाइट इस फाइट के अंदर इंटरेस्टेड होते हैं कि नहीं, क्योंकि शॉन ओमैली ने ऑलरेडी एक टाइटल डिफेंस कर लिया, बट इलिया Topuria का कोई टाइटल डिफेंस नहीं है, तो ये फाइट बनने में भी थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। मेराब डोलिशविली भी बैंटम वेट डिवीजन में वेट कर रहा है, तो मोस्ट प्रॉब्ली मेराब भी फाइट कर सकता है नेक्स्ट, या इलिया वाला मैचअप भी हो सकता है। अब देखने वाली बात होगी कि आगे जाके कैसे प्रोसीड आउट करती हैं चीज़ें। UFC 299 का इवेंट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था, बहुत मजा आया इस फाइट को देख के। अब आप सब अपना ओपिनियन नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपकी कितनी प्रेडिक्शन सही हुई, कितनी गलत हुई, आपको फाइट्स इंटरेस्टिंग लगी या नहीं लगी, सब कुछ मेरे साथ शेयर कर सकते हैं आप सब नीचे कमेंट सेक्शन में। टिल then video पसंद आएगा तो इसको लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.